Hello friends, welcome to in this video. दोस्तों, इस वीडियो में हम एक न्यू डाउट को क्लियर करने वाले हैं जो कि अक्सर सभी कैंडिडेट जो कि एयरफोर्स का तैयारी करते हैं उनके द्वारा पूछा जाता है और ये डाउट हमेशा बना रहता है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं और इसका क्या सॉल्यूशन है उसको देखते हैं। यहाँ पे किसी कैंडिडेट के द्वारा क्वेश्चन पूछा गया है, I have forty nine point nine percent in twelfth and forty nine point eight percent in English, am I eligible to appear in airman requirement test. मतलब कि मेरा ट्वेल्थ क्लास फाइनल हुआ, उसमें फाइनल मार्क्स एग्रीगेट करके 49.9% है और इंग्लिश में 49.8% है, तो क्या मैं एयरफोर्स के लिए एलिजिबल हूँ या नहीं? तो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर है no. Only candidates having 50% and above in aggregate and at least 50% in English are eligible for appear in airman requirement test in of Indian Air Force. मतलब आपका मार्क्स एग्रीगेट करके 50% होना चाहिए 12th क्लास में, और इसके साथ साथ इंग्लिश में सेपरेटली इंग्लिश में 50% मार्क्स होना चाहिए। अगर आप आपका ये दोनों क्राइटेरिया फुलफिल अगर आप नहीं करते हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं एयरफोर्स ज्वाइन करने के लिए। तो ये एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इंडियन एयरफोर्स के ज्वाइन करने का। तो ये डाउट क्लियर हो गया होगा बहुत से कैंडिडेट को, आ, क्योंकि आ, आपका एक परसेंट भी कम होता है, जीरो पॉइंट वन परसेंट भी कम होता है तो आप एलिजिबल नहीं हो सकते हैं। तो आशा करते हैं ये डाउट क्लियर हो गया होगा। आ, इसको एक बार रिपीट कर देते हैं कि अगर आपका इंग्लिश में, स्पेशली इंग्लिश में पचास परसेंट से कम है तो आपका ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगा। इसके साथ साथ एग्रीगेट करके भी आपका मार्क्स पचास परसेंट होना चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट डाउट क्लियर करेंगे। तब तक आपको कोई डाउट हो तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। बहुत जल्द वीडियो अपलोड हो जाएगी। Thank you.